नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी अपना घर home loan लेकर के खरीदने जा रहे हैं, चाहे आप लोगों का रेडी टू मूव वाला हो, चाहे लैंड प्रॉपर्टी हो, अगर वो खरीदने जा रहे हैं तो मैंने आप लोगों के लिए कुछ list तैयार करे हैं प्रेजेंट Situation को देख करके। और इन list में से जो भी चार से पाँच list या फिर के लिए जो भी चार से पाँच पॉइंट मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगा, उनमें से अगर कोई भी क्रॉस हो तो उसको आप लोग अवॉइड कीजिएगा, home loan को अवॉइड कीजिएगा, ठीक है। क्योंकि अगर आपकी इन list में से कुछ भी मिस होती हैं तो आप लोगों को फ्यूचर में काफ़ी समस्याएँ हो सकती हैं। इसलिए ये चार से पाँच जो भी इंपॉर्टेंट list है उसको पहले टिक कर लीजिएगा, राइट क्लिक checklist कर लीजिएगा, फिर उसके बाद ही आप लोग home loan के लिए अप्लाई कीजिएगा। सबसे पहली चीज़ दोस्तों जो आप लोग ध्यान रखेंगे कि आप लोग कितने loan के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। अब ये आप लोग दोस्तों फंसते कहाँ पे हैं, जब आप लोग कोई प्रॉपर्टी अच्छी खासी देखे होते हैं फिर आप लोग बैंकों के चक्कर लगाते हो, ठीक है। आप लोग सबसे पहले सारे बैंक्स में पता करो, पहले तो आप लोग शॉर्टलिस्ट करो कि किन किन बैंक के इंटरेस्ट रेट्स कम हैं। और इस समय कोविड नाइन्टीन की वजह से दोस्तों पूरे मार्केट में जो भी बैंक्स के मार्केट है, जो भी loan गिवर है, जैसे कि बैंक्स आप लोगों के एच डी एफ सी हो गए, एस बी आई हो गया, कैनरा हो गया, इस तरह के जो भी बैंक्स हैं उनमें इंटरेस्ट रेट्स काफ़ी कम है। तो आप सभी में पता करो कि कहाँ पे इंटरेस्ट रेट कम है और वहाँ पे जाकर के आप लोग अप्लाई करो pre-approval loan जिसे हम लोग कहते हैं। pre-approval loan क्या होता है दोस्तों, इसमें आप लोग सारे डॉक्यूमेंट्स अपने चेक कराते हो और आप लोगों को पता चलता है कि आप लोग कितने loan के एलिजिबल हो, ठीक है। बाकी आप लोग उसी के अकॉर्डिंग अपनी प्रॉपर्टी को ढूंढ सकते हो कि हमें कितने तक की प्रॉपर्टी देखनी चाहिए। कई बार क्या होता है दोस्तों कि आप लोगों के loan एलिजिबिलिटी 50 लाख रुपए तक होती है, लेकिन आप लोगों को लगता है कि नहीं हम 30 लाख तक का हमें loan मिलेगा, इसलिए आप अपने दायरे को थोड़ा कम कर लेते हो, ठीक है। उसी हिसाब से प्रॉपर्टी देखते हो। जब आप लोगों को loan पता चल जाएगा कि हाँ हमें इतना मिल सकता है, तो आप लोगों के लिए काफ़ी आसानी होगी अच्छी प्रॉपर्टी अच्छे लोकेशन पे सेफ एरिया में लेने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ आप लोग ये देखिएगा। और जो सबसे बड़ा क्वेश्चन आप लोगों का रहता है कि सर हमारा अकाउंट एसबीआई में है, हमें कैनरा में सस्ता मिल रहा है, हमारा कैनरा में अकाउंट है लेकिन एचडीएफसी में सस्ता मिल रहा है। तो देखिए दोनों डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हैं। अगर आप लोग loan लेते हैं तो उसके लिए वो दूसरा अकाउंट ओपन होता है, ठीक है। दूसरा अकाउंट ओपन होता है यानी कि वो एक, जैसे कि आप लोगों का अकाउंट नंबर होता है वैसे ही loan नंबर होता है, ठीक है। तो उसका आपका अकाउंट से कोई लेना देना नहीं है, इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। तो आप लोग किसी भी बैंक से अप्लाई कर सकते हैं loan के लिए। वो सारा कुछ जो, जो भी बैंक में आप लोगों का अकाउंट है वहाँ की आप लोगों को छः महीने की तीन साल के आईटीआर वगैरह डिटेल ले सकते हैं। तो वो सारा कुछ देख करके आप लोगों का loan अप्रूव्ड हो जाएगा। दूसरी चीज़ दोस्तों कि क्या आप लोग इमरजेंसी के लिए रेडी हैं, क्या आपकी जॉब stable है, ये दोनों पॉइंट को आप लोग समझिए। एक दो तीन पॉइंट मैं आप लोगों को अभी तक समझा दिया। सबसे पहला पॉइंट जो आप लोग ध्यान रखेंगे वो ये है कि क्या आप लोगों की जॉब stable है। कोविड 19 ने दोस्तों हम लोगों को बहुत कुछ सिखाया है, ठीक है। जो भी आप लोग पिछले 10 सालों से सुनते हुए आ रहे हो कि भैया जॉब स्टेबिलिटी है कि नहीं, आपके पास इमरजेंसी फंड है कि नहीं, वो कोविड 19 में आप लोगों को समझ में आ रहा है। क्योंकि दोस्तों जिन्होंने भी Home loan लिया था उन्होंने मोरेटोरियम पीरियड का फ़ायदा लिया, प्लस उनको जो भी इंटरेस्ट रेट्स इसमें बढ़े हैं, जो भी टैनर बढ़ा हुआ है एक्स्ट्रा, उसमें उनको एक्स्ट्रा ब्याज देने पड़ रहे हैं। क्योंकि देखिए अगर आप लोगों ने 20 सालों का loan लिया है, अब यहाँ पे 6 से 9 महीने तक का जो आप लोगों का मोरेटोरियम पीरियड का फ़ायदा लिया है जिन्होंने, उनका loan एक साल और बढ़ गया, 21 सालों तक मूव कर गया है, उसी हिसाब से उनका इंटरेस्ट रेट भी बढ़ गया। तो कई लोग जो सोच ये रहे हैं कि हमें मोरेटोरियम पीरियड का फ़ायदा मिल गया है, लेकिन उनको फ्यूचर बर्डन ज़्यादा हो गया है। तो इस तरह की समस्याओं से उलझने के सुलझ, सुल, सुलझाने के लिए दोस्तों आप लोगों को सबसे पहले ये चेक करना होगा कि आपकी जॉब स्टेबिलिटी कितनी है, क्या आप लोगों का जो एम्प्लॉयर है वो इस समय कोविड 19 में आप लोगों को सही तरीके से पेमेंट करता रहा, या फिर इस तरह की इमरजेंसी Situation आई तो आप लोगों का कितना पेमेंट कट हुआ, आप लोगों कहीं निकाला तो नहीं गया, अगर निकाला गया तो आप लोगों के पास जो तीसरा पॉइंट है इमरजेंसी Situation की, वो ये कि आप लोगों के पास इमरजेंसी फंड है कि नहीं, क्या आप लोगों की जो भी ई एम आईज बन करके आएंगे बीस से तीस हज़ार रुपये महीने की जो ईएमआई कटने वाली है वो एटलीस्ट छः महीने तक आपके अकाउंट में सिक्योर्ड है कि नहीं, ये दोनों Situation आप लोगों को झेलनी पड़ेगी, ठीक है। इमरजेंसी Situation में भी दोस्तों आप लोगों को एक और चीज़ करनी है कि आप लोगों को टर्म प्लान जरूर लेना है, क्योंकि देखिए अगर आप फैमिली में एक अकेले बंदे हैं जो कि कमा रहे हैं तो आप लोगों को बाई चांस, मैं कभी भी ये उम्मीद नहीं करता कि आप लोगों के साथ किसी भी तरह की घटना हो, लेकिन अगर आप लोग इस दुनिया में नहीं होते हो तो फिर सारी चीज़ें आपकी फैमिली के ऊपर बर्डन जाने वाली हैं। जो भी आप लोगों ने 40 लाख 50 लाख का loan लिया हुआ है तो वो सारा कुछ फैमिली के ऊपर बर्डन जाने वाला है। तो इस चीज़ से निपटने के लिए आप लोगों के लिए टर्म प्लान बेस्ट है। आप लोगों के ना होने के बाद अच्छा खासा आप लोगों को कवर मिल जाता है, आपकी फैमिली को वो अमाउंट मिलता है और उससे वो loan चुका करके आराम से वो आगे की लाइफ सर्वाइव कर सकते हैं। तो इन कुछ पॉइंट्स को आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट चीज़ दोस्तों आप लोग ये देखिएगा कि आप downpayment कितना करने वाले हैं। देखिए मैक्सिमम आप लोगों को 80 टू 85 परसेंट तक बैंक loan कर देते हैं, ठीक है। कई बैंक्स आप लोगों को 75 करेंगे, लेकिन आप उनसे रिक्वेस्ट करते हो, थोड़ी सी जाकर के बैंक मैनेजर से साझा वगैरह करते हो तो वो आप लोगों का 80 परसेंट तक का loan अप्रूवल दे देते हैं, ठीक है। तो आप ये देखो कि आपके पास जो 20 परसेंट अमाउंट है, मान लो कि अगर आप लोग एक करोड़ तक की प्रॉपर्टी को बाई करते हो तो 20 लाख रुपीस आप लोगों के पास downpayment करने के लिए होने चाहिए। उसके साथ आपके जो भी स्टैम्प ड्यूटी के charges हैं, जो भी रजिस्ट्रेशन के charges हैं, छोटे मोटे charges, taxes वगैरह है, जीएसटी वगैरह है, ये सब आप लोगों को उसके साथ इंक्लूड करके रखना होगा, ठीक है। स्टैम्प ड्यूटी के charges आप लोगों के पाँच परसेंट तक लग जाते हैं, कहीं कहीं आप लोगों का दो परसेंट भी है, जैसे कि महाराष्ट्र में फाइव से इकतीस दिसंबर तक अगर आप, अगर आप लोग कोई भी प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन वगैरह कराते हैं तो अब दो परसेंट आप लोगों को स्टैम्प ड्यूटी देना पड़ेगा सितंबर से लेकर के ये दिसंबर तक का ऑफर है। और भी ऐसे बहुत सारे स्टेट हैं जो कि ये ऑफर्स लेकर के आ रहे हैं। तो आप लोग इनको देखिए, समझिए कि एक्चुअल में आप लोगों को कितना पेमेंट करना पड़ेगा एज अ downpayment और as a security money, taxes वगैरह लेकर के कितना अमाउंट देना पड़ेगा। कई बार लोग इस चीज़ को ध्यान नहीं देते हैं, फिर उसके बाद जा करके अपनी जो भी सेविंग है, जो भी बुढ़ापे की सेविंग कर रहे हैं, यानी कि जो भी you know retirement planning के लिए सेव करके रखा है, वहाँ से पैसे निकालने लगते हैं, अपने ईपीएफ से पैसे निकालने लगते हैं, ईपीएस से पैसे निकालने लगते हैं, तो अलग-अलग सेविंग्स को वो तोड़ने लगते हैं। सबसे बड़ी गलती यही पे होती है कि आप लोग downpayment और उसमें लगने वाले charges को काउंट नहीं करते हो। और आखिरी पॉइंट दोस्तों, जो कि आप लोगों के loan एलिजिबिलिटी को घटाएगा और बढ़ाएगा भी, पांचवी और आखिरी है कि आप लोगों ने किसी भी तरह के loan को डिफॉल्ट तो नहीं किया है।
तो इस चीज़
कई बार क्या होता है कि हम नो कॉस्ट ईएमआई वाले जो भी loan ले रखे हैं, तो खास करके बजाज से या फिर कोई भी क्रेडिट कार्ड वगैरह आप लोगों ने ले रखा है, तो अगर उसमें किसी भी तरह की आप लोगों ने पेमेंट मिस करी हो किसी मंथली की, किसी रीपेमेंट में कोई मिस किया हो, तो वहाँ पे आप लोगों को क्रेडिट स्कोर पर डिपेंड हो जाता है वो चीज़ें, ठीक है। जो भी आप लोगों की ये सारी ट्रांजेक्शन होते हैं loan वाले, ये डायरेक्टली आपके क्रेडिट स्कोर को इफेक्ट करते हैं। तो आप लोग सबसे पहले अपना सिबिल और क्रेडिट स्कोर को चेक करवा लीजिए अगर आप लोगों ने कोई मिस किया हुआ है तो। सबसे पहले तो आप लोग उसी को 700 से ऊपर रखिएगा, तभी आप लोग loan के लिए एलिजिबल हो पाएंगे, वरना आप लोगों का जो downpayment है वो और ज़्यादा हो जाएगा। बाकी अगर आप लोग एनबीएफसीज की तरफ जाते हैं तो वहाँ पे क्या है कि आप लोगों का लो क्रेडिट स्कोर पर भी home loan अप्रूव्ड हो जाएगा, लेकिन वहाँ पे इंटरेस्ट रेट्स आप लोगों को ज़्यादा पे करने पड़ेंगे। तो ये कुछ पांच पॉइंट्स हैं, एक बार और मैं आप लोगों के सामने दोहरा देना चाहता हूँ, जिससे कि इतनी बड़ी वीडियो देखने के बाद आप लोग अपने दिमाग में you know खिचड़ी ना पका पाएँ कि क्या-क्या चीज़ें मैं बता गया। बाकी आप लोगों को ये चीज़ें पता थी पहले से ही, तो नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा और एक्स्ट्रा चीज़ें जो ध्यान रखनी चाहिए जिससे कि और व्यूअर्स की मदद हो पाए। लेकिन मुझे जो लगा ये पांच चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, उनके बारे में मैंने बताया। जो सबसे पहला है दोस्तों वो ये है कि आप लोग सबसे पहले आप बैंक को फाइंड आउट कीजिए, सबको शॉर्टलिस्ट कीजिए कि कितना आप लोग loan ले सकते हैं, कितने के एलिजिबल हैं। दूसरा मैंने आप लोगों को बताया कि आप लोग कितने stable हैं अपने जॉब को लेकर के। तीसरा मैंने आप लोगों को कहा इमरजेंसी Situation के लिए आप लोग हमेशा तैयार रहिए। चौथा मैंने आप लोगों को कहा कि आप लोग अपने downpayment के लिए कितना रेडी हैं, आप लोग सारे charges को देख लो, stamp duty, registration charges, fees वगैरह जो भी आप लोग लोअर कोर्ट में वकील वगैरह तो हायर करोगे ही, तो वो भी फीस वगैरह लेगा। तो एक प्रॉपर एक एक रुपए का आप लोग पूरी काउंटिंग करके रखो, फिर उसके बाद यहाँ पे। और पांचवा और आखिरी मैंने आपको बताया कि आप लोग किसी भी बैंक में विजिट करने से पहले सबसे पहले आप अपनी क्रेडिट और सिबिल स्कोर को देख लो। अगर आप लोगों ने कोई पेमेंट मिस करी हो, कोई भी ईएमआई पास्ट में मिस करी हो। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगी, क्योंकि देखिए इस समय फेस्टिवल सीजन है और अभी जो प्रॉपर्टी में लोगों की रुचियां हैं वो बढ़ चुकी हैं और कई सारे डिस्काउंट्स मिल रहे हैं, तो लोग प्रॉपर्टी बाई कर रहे हैं बिना कुछ ध्यान दिए हुए। तो ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर करके उनको भी बताइएगा। बाकी अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, इसी तरह की और वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आ सकेंगी। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का दिन शुभ हो, जय हिंद। और अगर आप लोगों का कोई भी क्वेश्चन हो या फिर नेक्स्ट टॉपिक जिस पर भी आप लोग चाहते हैं, नीचे कॉमेंट कर सकते हैं। Thank you very much.